कि असलाम उलेकुम इस्पिल्लाहिर्मन रहीम वालेकुम स्लाम रक्टर जुबहर तो हम स्टार्ट करते हैं आज का लेक्टर अब को पता है एंप्रियालोजी के फिर्स्ट लेक्टर हमने पड़ा था टाकिंग बॉर्ट फेल्टिलाजेशन की बात कर रहे थे तो जरा मैं पीछे वाला रिवाइज कर दूं जल्दी से तो हमने कहा था कि वाट इस अब्रियालोजी कुछ बच्चे नहीं यह एंप्रियू बनना है उसकी नौ महीने के अंदर उस फीटस की डिवल्पमेंट है जो मां के पेट के अंदर होती है उसके स्टेटी करना अब्रियालोजी कहलाता है फिर फिर यह इनॉटमी औफ फिमेल रिप्रोड़क्र ट्रैक हमने देखा था कि विजैना सर्विक्स य थो देख़ा हमने यहां से देख़ देख थो कहां गई डियाग्राम, कहां गई। प्रमने कहा था कि बिषयर होती ही हैं पर जह लिएमपोला में commodity कर स चूयद हो वो साइट था, जो मियासस 2 में, मेटाफेस 2 के दूराण वो अरेष्टेट था, स्टक था वहाँ पर, तो यहां तक हमने देख लिए था, फिर अब हमने क्या देखना है, कि जब सुपर्म रिलीज होते हैं, तो सपर्म कैसे मूव करके सुपर्म की मूवमेट्ट से पहले हमें स्ट्रक्च्चर स्ट्रक्चर कैसी होती है जो इसकी मूवमेट को बड़ा एजियरी देख लेज़ें तो यह इसके तीन पॉष्शन होते हैं पहला इसका है थे मेड़ी होता है प्रूटे मेड़ इसको फले पी्स होता है पर इसको फलेज अभी बोलते हैं फिर d इसको सब से पहले हम है ti Lori करते हैं कि head क्या है तो head में मज़ीद दो चीज़े होती है कितनी दो चीज़े एक nucleus होता है और दूसरे acrosome होता है अब जो nucleus होता है nucleus के अंदर क्या होता है nucleus के अंदर 23 chromosomes होते हैं या फिर हम इनको चया होता है वो होते हैं उसके बासsomething yeah अप्रियों में हाडोलाइटक उसे जायं प्रोटियो कि इन जाइमी इस त deliver video होते हैं हो ये थी थी kैnda half head में दो चीज़े होती है सब्सक्राइब होता है है Nucleus जैसके अदर male gametiany 23 chromosome होते है applied chromosome number of chromosome applied one and होते हैं दूसरा समें acrosome होता है acrosome में क्या होता है acrosome में hydrolytic enzyme होते है या फिर proteolytic enzyme होते है for example acrocin enzyme for example acrosome and protease and protease hydrolytic enzyme में acrosin हो गया और proteolytic enzyme की example में protease हो गया तो यह दो चीज़ें इसमें होती है तो यह देख लें है टेफ सुपर्म सेल कंटेंस नुकलियस विच इस 23 क्रोमोसोम मेल हप्लाइड एक्रोसोम विच है इसमें ठीक है तो उसके बाद मेंट पीस तो मेट पीस स्की बाथ करता है तो वह कहता है कि मेंट पीस म्यट डाय डिखाय जार रहे है इस तरह दिखा है है इस तरह स्पारल शेप के मैट्रोकांड्रिया होते हैं अब अगले चीज़ इन मैट्रोकांड्रिया का काम क्या होता है अब आपके होता है यहां पर फ्रक्टोस कहां से आता है जो मैट्रोकांड्रिया होते हैं यह फ्रक्टोस को यूज करते हैं और फ्रक्टोस को यूज कर अपनी अपनी movement के दुरान इसको यूज करता है और यूज करके क्या करता है वो भी मैं आकर बताता हूं ठीक है अभी आप इतना देख ले फिर सॉन ले मैंने क्या कहा मैंने कहा कि मेटर पीस में spiral shape mitochondria होते हैं इन्हें mitochondria का काम होता है कि fructose fructose को यूज करके ATP की production करना और यह ATP यूज करता है आपका फ्लेज जला या फिर टेल movement करने में यानि हरकत में यूज करते हैं अच्छा उसके बाद उसके बाद उसके बाद आपका यह जो fructose होता है है यह क्या होता है fructose हमने यहां पर बात करें fructose होता है तो आपके माइड में सवाल आ रोका सर जी फ्रक्टोस क्या होता है चलने जी फ्रक्टोस अब फ्रक्टोस आपको पता है शूगर होती है कर्भोहट्रेट होता है लेकिन होता कहां पर है यह होता है सैमन में सैमन होत ह Serve आपको होता है Fractose कहां से आता है कि जब आपका सॉमन रिलीज होता है , करेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे सपर्म के मैटो कांडिया आप के मैटो कांडिया क्या होते हैं सब depress में पड़े होते हैं सब्सक्राइब गताते हैं यह अप सक Conseil से अप के आप सबस्क्राने यूज करता है आपको फ्ले freelg में ते सके आ मैटों पीस अप the sperm cell contains mitochondria and spiral shape these mitochondria utilize the fructose to produce ATP which is used in the movement of flagella or tail so recall अब को पता है fructose carbohydrate fuel source of sperm cells that is present in seminal fluid and released from seminal vesicles अच्छा देखें मैंने क्या कहा मैंने कहा कि fructose क्या होता है सैमन में होता है और मैंने कहा कि सैमन केंट क्यों से बनता है सैमिनल vesicles से और प्रोस्टर ग्लैंडिस से अब इसमें जो सैमन के जो प्रोड़क्स होते हैं वो कुछ तो Salmon सेबुआ हैस आपर सेमन क्या होता है, सल्मेल अल्सो नवीयों थी नवीbenिन संपी और हमाल सेमने री यहिज एवेश्पेत, लौ नषपल्स पाँ यह होते है। तो यह आपका क्या हो गया मेड़ पीस हो गया ठीक है उसके बाद आपका फ्लैजला की टेल होती है अब सुने टेल के बारे में सुने टेल की स्ट्रक्चर किस तरह की होती है अज समझ घार rhा है आप लोगं को मैं स्पीड से पढ़ा रहा हूं हाई चाले जाट करने वाला मैं याद करने वाला या दो फ्रकूस करके बैठें यह तो अगे बढ़ते हैं तो यह आपकी डेटेस को यह यह जो टेल है इसकी structure किस तरह की होती है कि टेल की structure Sir yes Sir चले चले तो टेल को हम देखते हैं टेल की structure कैसी होती है तो वह कहता है टेल में 9 dublet's 9 dublet's macrotubules होती है क्या होती है 9 dublet's macrotubules होती है पहले चीज, पहले चीज, दूसरी चीज, वो कहते हैं, D हमई होती हैं जो के मिडर में होती है। दूसरी चीज इसकह पर थी में इसमें दो प्रोटीन और तीसरी चीज कौन कुंसे होती है हौने जूद्यू गए और दूसरी प्रोटीन होती है स्वा wrapping जुmail के लाक्त दो आप होते हैं हिंथ करो से पिर सुलें तरफ यहां से यह पेला यह देखें दो एक हो गया दूसरा दूसरा डबलेट तीसरा डबलेट चना-चसी पांच्वां चर्था-साथवां नामा वो कहता है बूसरी चीज़ वह कहता है इसमें 202 या फिर एक चंदर में होता है यह यह करता है यह था क्यों चीज डाइनन्ट प्रोटीन वो कहता है डाइनन्ट प्रोटीन के दो आर्म होती है एक आउटर आर्म एक इनर आर्म तो यह आपके पास यह यह वाली आउटर आर्म में प्रोटीन की यह वाली इनर आर्म में डाइन्ट प्रोटीन की ठीक है और जो डाइनन्ट प्रोटीन और tubulin protein美味 होती है यह आप सपर्म की जो तेल है ये इसको फिलेजला भी लाआपके सकते हैं उसकी while में काम आती है किसमें चापने सब्सकि लिएक और देखे सब्सक्रणा है क्या पर चाने मोसितन फलेजैला खाहिए इसनेम होती है यह अप क्रोद्ग मेप are formed in center shape around the outer region of the flagella while two macrotubule segments are one macrotubule pair are located in the middle of the flagella so within the macrotubule there are further two mortality proteins pallidane protein motor protein होते है यानि movement कराने में काम आती है motor protein की काम होता है जो movement कराती है consists of outer and inner arms and plays role in the transport of sperm cell the tubulin protein satoskeleton protein होती है ठीक है also play role in movement and transport of sperm cell तो एक ही बात है तो मैं कहते है इस तरह की जो cell की आपके मूब इस तरह की structure है आपकी टेल की this kind of arrangement of macrotubules in the tail allows for powerful movement of sperm cells along the reproductive system so flagella is responsible for movement of the sperm cells in the reproductive tract by using ATP flagella ATP यूज करता है कौन सी ATP जो के metrocontine ने बनाए थी metrocontine ने कैसे है मैंने का तरह मैंने कहता है छोके मेंड़ पीश में होते हैं MIDDL में होते हैं यह ATP produce करते हैं तरह चैसे करते हैं फरक्टोंज को यूज करते हैं फरक्टोंज कहां से आता है Seminal Fluid से आता है, Seminal Fluid से जाता है, चले, एक बार फिर सोलने, पूरा सोलने, पूरा एक बार फिर सोलने, पूरा सोलने, चले, चले, चले जी, देखे, हमने कहा कि आपके Sparm के तीन पार्ट होते हैं, पहला पार्ट, पहला, नूपलेयस अब नूपलेयस के अंदर 23 ख्रोमोसम्स होते है उस्तुराइट गहिंट्स, जिनों ने यगजांगे जा आगर 23 क्रोमोसम्स आफ मैटोकांटरिया होते हैं परहन शकल के मैटोकांट्रिया का काम क्या होता है यह मैटोकांट्रिया फ्रक्टोस को यूज करते हैं और ATP बनाते हैं अब यह कुछ प्रोड़क्ट्स से सेमेनल वेजिकल के होते हैं कुछ प्रोस्टट्र ग्लैंड के होते और को घ्रू घ्रू phones ठीक है तितीच namних होती हैं और उसमें स्वखरव के लिए अब आगे हैं और फ्रक्ट की ता सेमन एंदर लेकिन यह कहां से होता है सेमें से मेल वेजिकल से प्रोस्टट्र ग्लैंड तो यह होता है seminal vesicles है तो यह आपका था made piece then we will talk about the tail तो सोनने tail की बारे में वो कहता है tail में पहले है इस तरह के nine macrotubule around होते हैं चार पाँच चे साथ तो आठ होते हैं और middle में दो और होती है और इन में tubulin protein और फिर outer arbor inner arm protein होती है यह movement में काम आता है ठीक है और यह कैसे movement में काम आता है यह इस ATP को यूज करता है जो फ्रक्टोस से meto content ने बनाई थी तो यह फलेजरा जो इसको यूज करता है और movement में काम आती है तो समझ आ गही है बता है मुझे यहां तक समझ आ गही है कि आपका स्पर्म मूव कैसे करता है अगर समझ आ गया तो बता है नहीं समझ आ गया तो हम लोग पिर आगे बढ़ते हैं चैनले डान ने जी सिर्फ डाक्टर एजवत को समझ आया है और किसी को नहीं समझ आई डाक बहुत ज़्यारा शराब पीत है, alcohol consume करते है, exposure to various pesticides, या फिर उसको radiations के उपर उसको exposure है, तो उसके अंदर इसके जो sperm है, उसके mutation हो सकती है, male है, जिसके अंदर serenium की deficiency है, consumption की, वो alcohol ज़्यारा यूज करते है, या फिर वो pesticides और radiations के उसको exposure है, वो ज्यादा उसके उपर radiation पढ़ होगी, जैसा के सुपर्म जैते हैं, देखें, अभी हमने देखा सुपर्म single head है न, तो ऐसे ऐसे patient में एक head की बज़े है, multi head होगे, एक head भी होगा, फिर दूसरा head होगा, फिर तीसरा head होगा, तो सुपर्म के दो से तीन head होगे, ठीक है, selenium, डाक्टर अजवाद, यार ये sel सेलीनियम क्या होती है, कमिस्ट्री नी पढ़ है आप लोगोंने, selenium क्या होती है, metal होती है, metal होती है, non metal होती है, क्या होती है selenium, चले, डाक्टर अजवाद कहते है metal होती है, तो हम तो अब हमने structure देख ली, अब हम देखते है movement of superm within the female reproductive tract, अब हम लोग देखते है कि superm move कैसे करता है देखें हमने हमने पहले क्या देखा था कि ओवरी में एक प्रोड्यूस हुआ है एक सेकंड होल्ड करें जड़ा कि अज़िए हमने का और में एक प्रोड्यूस होता है यानि स्केंट्रियोसाइट पर स्केंट्रियोसाइट और में आजता है रिपर तीडिया अब हमने पाड़ लिया अब हम ऐलेखें तब होता है तो यहाँ से मूव विभ्व कैसे करता है कैसे यहां तक बहुंचए यह हमने देखना है यह हमने देखने तो सबसे पहले चीज़ लिए ने सबसे पहले चीज़ है मैंने कहा था जब सुपर्म विजयना में र intrans제oc होता है तो स्पर्म कहां पर होता है मैंने कहा था आपर पाड़ेंगा है तो आप सपर्म यहां बोता है तो यहां से ड्रेंट गेर नेचे गर सकता है वापस आ एक उसके पस इंजाइम होता है जिसका नाम होता है वैजिकुलेज वैजिकुलेज एक इंजाइम होता है अब यह वैजिकुलेज इंजाइम क्या होता है वैजिकुलेज इंजाइम एक कोईगुलेज इंजाइम है कोईगुलेज इंजाइम है कोईगुलेज इंजाइम का है कि यहांद पर आपको कौन से加शोा या आपका सामर मिल ग欸 yang स्ीखक गटा हुआ हूए था थीक बस्ति लुक्राइब जो घर को एक लेच करता है तो यह चो नहीं पर्प्रणश कर लाठाए तो च्राइक थो कर देता है को एकुलेट करता है अब इस को एकुलेशन से क्या होता है कि आपके स्पर्म होते हैं यह सुपर्म जो है यह आपकी विजैना की दिवारों को साथ यहां पर जाकर चिमड जाते हैं यहां पर चिमड जाते हैं स्टक हो जाते हैं और यहां पर को एकुलेट हो जाते ह है कि जब सुपर्म लीज होते हैं सेमन लीज होता है तो सेमन ट्रेंड आउट हो सकता है बहर तो क्या होता है कि वहाँ पर आपका वैजिकुलेज इंजाइम होता है किस में होता है सेमन में होता है वो कोईगुलेशन कराता है कैसे बहला वह विजैनल fluid और seminar fluid दोनों को coagulate करते हैं और coagulate करने के बाद जो आपके दिवार्वं को सब्स जाकर ऐते हैं यह पहले चीज अग़े parler चीज़ समझ आगे यहां- अगली चीझ अग happy श्लिक्त फिर एक और इंजाइम आता है एक और आता है इसी गूरह फिर और फो ट्रीमिनो लाइसेंज लाइसेंज क्या करता है जबहतके महां यहां पर यह यहां पर एक रधाएंज प्रॉआ तो इतनी ही तुरां इसी ही दुरां पम्रीशम में द्यार कम मोनें। स्क्सक्राइब अब इसके इंप करंद मसल्स हैं इनकी परते हैं जब स्कुईस करते हैं तो यहां से सपहर्म को सक्क कर लेते हैं क्या निदों सबस्क्राइब फंधर में इसा प moment salt फेड़वीज़ इस नहीं आपर सब कर दो कि आपको भूल रहा हूँ ने आखें यहां पर पहला काम पिर दूसरा काम जैसे चीमटते हैं पिर आपका धर Mixer जयों के सीमन में होता है यहां वहände बंडों शाया जाहिए बिरेखणी घो जाना जए होता है अब डेक्ट परस्ट्रक टान स्कों कराते हैं यहां आपके uterus को क्या कराते है squeeze कराते हैं तो आपके uterus की समूत मसल्स होती है दिवारें यह squeeze करके सुपर्म को सक कर लेती है स्व 똑ा कहा पहुंच जाए अगली चीज कहा है कि अगली चीज में होता है क्या होता है कि एक और इंजा SI ये आपके सामल में होता है सेमेनल एंहां काम क्या है सेमिनल प्लाजमेह कैता है कि अगर आपके पास दशार्ट कोई वागँरण कोई बेक्टेरिया वागरेilar ताकि यहां पर जो जाइगोट ऐ है फ्रिलिफिशन के बाद वो जाइगोट को एक और स्टेराइल इंवार्मेंट पर वहाँ पर किसी बेक्टरियर का कोई असर ना हो वह आपके जागोट पर अटाइक ना कर सके फिर एक और एक और आता है सैमिनल सैमिनल एलेक्षिन क्या आत और आधेशिंगे फॉर्टिफटीघिन होती है एंपॉला की तरफ एंपॉला की द्रेफ मूविंट करते हैं कौन करता है थामिनल रिलैक्सन से आपका जो आपके जो परम होता है वो कहां पहुंच जाता है एंपॉला में तो तो जब अपॉला में पहुंच जाता है तो पहर ओस भए तो आपका स्केंड्र में पहुन्ट संटाथ फिर्ल divиз करतायायं क्र FEMA आप इसे कुंड़ादेशन करता है किया करता störด है कि क्या लादेशन करता है वह कृ biological कौन को देखते हैं आप गज़ें जानता इसको का स्पर्म जब रिलीज हुए अपर पार्ट तो स्पर्म ड्रेन आउट हो जाते हैं तो इससे बचने के लिए आपका वैजिकुलेज इंजाइम आता है जो के कोईगुलेज इंजाइम होता है सैमन में होता है यह क्या करता है यह आपके सैमिनल फ्लुएड और विजैनल फ्लुएड को आपस में कोईगुलेट कर देता है इसकी कोईगुलेशन से आपको जो स्पर्म होते हैं वो विजैनल की सरफेंग साथ चिमट जाते हैं अब चिमटने के बाद आपका एक और इंजाइम आता है जिसका नाम होता है अब फैब्रुन ला नहीं को देता है इसकी कवडिक करता है तमाम वेक्टेरा जो कोच भी उनको केयल कर देता है फिर आपकर समेंल रिलैक्स आता है सब्सक्राइब को लेकर फिलोपें ट्वी के जिरे एंपोला तक लेकि जाता है पिर एंपोला में जा किस्ले क्या होती है हम पर फौली आगड enzyme present in seminal fluid. तो यह सेमन में होता है and released from seminal vesicles. तो हमने कहा था ना कि सेमन को seminal vesicles भी बनाती है और prostaglandis भी बनाते हैं. तो आपका जो vesiculase होता है यह कौन बेता है उसमें seminal vesicles बेती है. causes seminal and vaginal fluid to coagulate with each other and sperm cells adhere to the surface of vagina to avoid the drainage of sperm out of vagina. तो सुपर्म आपके एडियन कर जाते हैं विजयना की सर्फिस के साथ. दूसरी चीज़ सुने हैं. during coagulation and adhesion of sperm cells with the vaginal surface fibrino license. इंजाइम होता है present in seminal fluid and released from prostaglandis. आप यह कहां से रिलीज होता है? prostaglandis से रिलीज होता है. ठीक है होता है seminal fluid में यह भी. breaks of coagulation and causes entry of sperm cells into cervix. ठीक है? तो यह उनको service में बेच देता है. prostaglandis present in seminal fluid and released from the seminal. अभी seminal vesicles release होता है. induce the peristolic contraction. आपके नाब uterus की जो smooth muscles हैं. उनमें peristolic contraction कराते हैं. peristolic contraction कराता है. यानि सक squeeze कराता है and causes retropolean of the uterus. this retropolean and contraction of uterus squeeze the sperm cells further along the female reproductive tract. तो उनको इस सक कर लेते हैं. ठीक है? फिर आता है आपका seminal plasmans. प्रेजने समिनल fluid are released from यह prostaglandis release होता है. acts as an antibiotic and disrupt bacterial cells and microbes present in the female reproductive tract. in this way seminal plasmans ensure that the female reproductive tract has a sterile environment for reproduction. चलें जी अगले चीज़. अगले चीज़. अगले चीज़ देखें जी. challenging. अब seminal relaxants present in the seminal fluid and release from prostaglandis release होता है. enhances the mortality of sperm cells along the floppian tube towards the empola of the female reproductive tract. ठीक है? जब when many sperm cells reach the empola of the floppian tube then fertilization occurs in following stages. तो अब हम fertilization की stages देखते हैं. यह समझ आ गया है? बता है मुझे response करें कि movement of sperm कैसे है? समझ आ गई है. देखें, हमने यहां पर एग रिलीज़ कराके यहां पहुचा है तब एमपोला में जो कर सकेंट्री और साइट है, एक भी एमपोला पहुच चुक है, अब इनकी fertilization कैसे होती है वह हम देखते हैं. तो stages of fertilization यह देखें. जी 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 जरूर. पर देखें, मेल देखें, पहली पहाँ सुलें, पहला आपके enzyme कौन सा है? Vesiculase. ठीक है? अब, अब Vesiculase का काम क्या है? Vesiculase का काम है कि Viginal Fluid plus Seminal Fluid. Viginal Fluid plus Seminal Fluid. तो आपके male reproductive tract में Seminal Fluid तो होता है, कि वहाँ पर Viginal Fluid होता है? नहीं. तो वहाँ पर यह काम करेगा आपका Vesiculase? नहीं. दूसरी चीज, दूसरा enzyme कौन सा है आपका? हमने Fibrino License बढ़ा है. Fibrino License इन Coagulation को तोड़ता है. जब आपके male reproductive tract में Coagulation हो गई नहीं, तो यह तोड़ेगा वहाँ पर? प्रोस्टअग्लेंडिज. प्रोस्टअग्लेंडिज क्या करते है? इसको squeeze करते है, ताकि Spalm को हम सक कर रहा है. ठीक है? तो यह से इनको सक करने के काम आता है. तो वहाँ पर ऐसा कोई function नहीं होता. अब समझे आगई है? चले. कि अधिन कर सकती जो देखें पर सपार्म जो है ना एक देखें एसी डेक इनरमेंट में आपको स्पार्म डैमेज नहीं होता है यह होता है कि इसी डेक इनरमेंट में स्पार्म की जो सपीड होती है ना सपीड मूबमेंट की वह स्पीड काम करने के लिए अभी हम पढ़ते हैं कि यहां से पहली चीज़ है आपका क्पैसिटेशन अब यह आपका क्या है भई स्केंड्री ओसाइट यह आपका स्पर्म पहुच गी है स्केंड्री ओसाइट के पास पहुआए दोन्हें पढ़ा हुआ हुआ है तो उनको जूम कर दिया दुन अप्रणा में पहुंच गया हैँ अब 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 सुने अब क्या होता है अब यह आपका क्या स्पर्म सेल है अब यह इस इसका बीच मेट्च और यह उसकी टेल ठीक है अब अब हमारी चीजें को स्टार्ट होंगी है अब client हैं में देखें हैड के उपर है में क्या होता है पहली बात बताइए sisters ऐसके अदर रॉसरा क्या होता है according to desperation होती है ठीक प्रॉटीन होती है जैसा के glycopropteans glycopropteans होती है पहले चीज दूसरी चीज इसमें प्रॉटीन होती है Glycop ode nottealर reagन कर्भ उसी थी त्र छीज इस में cholesterol होता है क्या होता है cholesterol होता है तीन चीजह होते हैं देखे इसके head के ऊपर surface एस पर सर्फिस पर ये आप देख सकते हैं ये शटी आप ऐस देख सकते हैं ये दलू वाली भी है और ये Reads वाली भी है तो आप को ये मोकalıлем जब इसको सर्फस के उपर दिखाई दे हैं गर्फेंग में तीन चीजह पहले क्रोमसोम्ज और यह सर्फस के ओपर मजीद तीम ग्राको प्रॉटिण प्रॉटीन अर्फिलेस्ट्रोल अब अब सबसे लिए से पहले इसकी प्तेशक-सक्य क्या क्यों प्तियस्टा सैक्ल की इस तरह होती रिलीज होता है आपकी युट्राइंन ग्लैंस को कि इंको युट्राइंड ग्लैंस गाम करता है कि आपकी सुपार्म के विवार्स के ऊपर देखें यह पर इसही समझ आ रहा था को देखें इस होता है क्या होता है एस्टोजन कब वांट फ़र्टिं डेज वरी से अब estrogen क्या करता है uterine glands के पास जाता है किनके पास uterine glands के पास उनको कहता है कि आप uterus से और कहां से cervix से आप जोने fluid secrete करें क्या fluid अब यह fluid क्या काम करता है यह fluid जाता है इंस स्पर्म के पास जैसे अब जब यह आपका स्पर्म मूब कर रहा होता ना तुरू और रिप्रोड़क्टिव ट्रैक्ट उसके ओपर यह अम्मल के पैस्टेशन वाला हो रहा होता है होटीफाइड मूटीफाइड गलजो थे हैं गलेको प्रोटेन्स होती हैं ओप्रोटीजों के अब अभी अब पर काम करना है तो जब आपका फिमेल साइकल बांटू फोर्टीन डेस्क यह रिलीज होता है ओवरी से यह यूट्राइंड ग्लैंड के पास जाता है कि आप यूट्रस फ्लूइड और फ्लूइड रिलीज करो ठीक मैंने बताया था ना यूट्रस के तीन पार्ट होते हैं सर् फ्लैस्ट्रोल ग्लैकोप्रोटीन प्रोटीन सब को रिमूव करते हैं और सपेसिफिक मोडिफाइड ग्लैकोप्रोटीन इसकी सर्फस के उपर रह जाती है यहां तक समझ आ गिया है इस काल्ड के पैसिटेशन अगरी चीज सुनें आगे क्या होता है आगे अब आपका जब कके कपेसिटेशन हो जाती है अब यह जाता है अब इससक्राज़ से जब आगे चीज तुन ले इस सब्सक्राइबिया यह क्या होता है और उपर से एक और सर्फिस होती है जूना पहले सूड़ा क्या जूना पहले सूड़ा तो यह इसके एक और सर्फिस होती है अब जूना पहले सूड़ा के ऊपर रिसेप्टर होते हैं जिनको हम बोलते हैं जूना पहले सूड़ा रिसेप्टर टाइप 3 जी पी 3 जी पी 3 तो य यह समझ आगे हैं किस्कांड्रियोषाइड में दो चीज़ें होते हैं एक में और एक उसका गया हुआ हैं अब क्या होता है आपका सुपर्म जिसके ऑपर specific modified glycoproteins लगी हुई है वो यहां पर आता है और स्कैंट्रियोशाइड के ऊपर जो के मेत लोगते ही ट satisf होते हैं जैसे ही आटेम को फोक चीजें थी हमने कहा थे 23 kromosome और republican होती है गुछा होगा zpajisbella Neo … yen जैसे दोनों वहां से खुती हैro Katie Heads यहां फिहाड मेता थे साथा प्ति को चौछ हैडाल है्टेलािक की प्रोटोलाटिक चौती है लोगते यह minds तो जैसे फियन होगी हैड की और जी पिटरी की तो आपके जो एक्रोसॉम वैसिकल्स है उनके अंदर से एक्रोसॉम और प्रोटियेज रिलीज हो जाते हैं अब यह दो हैट्रलैटिक कटेंग होते तो यह इंजाइम जाके आपके यह जो जुना सुटा की जो लेयर है इसमें सुराख कर देते हैं इसमें क्या करते हैं सुराख होल क्रियेट कर देते हैं अब जब इसमें होल क्रियेट होता है तो जैसे होल क्रियेट होता है तो वहां से सुपर्म अंदर इंट्री कर दियाता है अब सबसे पहले कौन से सुपर्म अंदर कराता है तो कैसे कराता यूट वो सबसे पहले पहुंचेगा जब क्योंकर वह सबसे पहले पहुंचेगा तो ऑनकर राक्षिंट के साथ होगा जब पहले एक्रोसिंट और legends डांधिव होगे जब वो अंदर दाखिल हो जाता है तो अगला अमाल होता है fast block to polo spermi, अब यह क्या होता है fast block to polo spermi, कि अब यह जो strong sperm था यह अंदर आ गया है, अब पीछे जितने भी sperm आ रहे हैं यह उन sperm को रोकेगा, weak sperm को रोकेगा कि आप अंदर नहीं आ सकते, आप अंदर नहीं आ सकते, आप अंदर नहीं आ सकते, ताकि मैं सिर्फ एक ही अंदर जाओ, एक सकंद घोड़ कर मैं पानी पीलू, चलें जी, चलें जी, अब यह fast block to polo spermi कैसी होती है, जो spermi अंदर दाखिल हो गया है, अब वो spermi कहां पहुंच चुका है, cell membrane पे उबर पहुंच चुका है, यह देखें, जोना पहला सेड़ा को पार कर रहा है, अब यह sperm जो अंदर दाखिल हो चुका है, यह back sperm को कैसे रोकेगा, वे sperm को कैसे रोकेगा कि आप नहीं आ सकते हैं, यह sperm का competition होता है, अब जो आपकी ग्रीन यल्व सा और यह रेड यह दो है, अब यह देखें यह beta sub unit है और यह alpha sub unit होते है, अब जैसे स्पर्म cell membrane के उपर जाता है, तो वो cell membrane के उपर जाकर इस protein के साथ अटाच होता है, जैसे ही अटाच होता है, अब देखें, वहां से स्पर्म में एक क्या था, एक्रोसोम थ अब जैसे ही हैड जाता है इस प्रोटीन के साथ होता है तो वह इस प्रोटीन के सबसे पहले जो है ना वह अटाइच होता है सबसे पहले वह अटाइच होता है जैसे ही वह बीटा सब्सक्राइच होता है क्योंकि यह मेंब्रेन आपकी कहा पर अटाइच है cell membrane के साथ यह protein cell membrane के साट तो जब rhag पॉजटीव चार्ट होता है तो आपके जे प्रोटीन होते स्पेसिक प्रोटीन ये इनेक्टiaçãoट यह इनेक्टियु जैसे ही इनेक्टियु रहा रहें स्पारिव जो के आथे उन्दर आते हैं यह प्रोटीन के सत्षाइज नहीं पाते लिए रहाइं तो बनक्न स्वाल्ग को बदागर हो बढ़ते हैं अब उनको क्या हो गया पुलाक हो यह जाय K हूं है अब आपक जड़ से कjang पर क्या होगा बीटा गया अब तो आपको सुपार्म का हैड जो है न else आपक्राट मद्राण टाटर अटेच होगा जैसे ही वहलभा सब इन OSR कर देगा तो आप यहां से क्या रिलीज कर देगा हो अगली चीज़ अगली चीज आगली अगली चीज़ होईने हैं, अगली चीज़ होती है, अगली चीज़ होती है स्लो बलाक्ट्रो पोलसपरमी, अब ये स्लो बलाक्ट्रो पोलसपरमी कैसे होती है, अब हमने क्या कहा, हम ने कहा है हमने कहा कि जल्दी से रिलीज होता है, जैसे ही calcium रिलीज होता है तो calcium के दो काम होते हैं, पहला काम क्या होता है, कि आपके जो leishosome पड़े होते हैं, कि आप पड़ी हो है ना leishosome arg nowis, पड़ी हुए है आप लोग ने FSE में पड़ी होगी, कि cell के अंदर अज़ी है मित्षी दर्ह Nou ये ये ज titre हिए अब जैसे ही 23 करोंसों इप्लाइड करेंगा सबसे पहले जैसे ही लेसे सु मेंट करके तर जाएगा कैसके तर शेल मिद्रेंट करेंगा sorry यह खेर जैसे इधर मेड़े करेगा तो ऐक्रोसोंट के अंदर कि अंदर जिलीज हो जाते हैं जैसे रिलीज हो जाया कर आपके जो यह जो जुनाप्रेले स्क्राइब स्क्राइब तो पीछे वाले जितने भी स्पार्म थे वह आपके स्केंडरी ओरसाइड के साथ नहीं में स्टक होती है और जब स्पर्म अंदर उन्ट्र होता है तर अधिके अपनी मेहाखें करो म्यासस कंप्लिट करो तो जल्दी से आपका Scandry Ocide Masses 2 Complete करते हैं और एक Death Rate of Yum या फिर Egg बन जाता है अब यह Egg जिसके पास 23 chromosome है और यह sperm जिसके पास 23 chromosome है दोनों मिलते हैं और आपका क्या बन जाता है जाइ वाव बन जाता है और यहां पर यहां पर estry की ओडीशन होती है और यहां से फीटस का प्राउट こと किया समझ आगी है रपीट करना है इसको एक बर बताय है मुझे बताया सार्स रपीट करूए पर फिर कित्का बताया मुजह अगर किसी को रपिट कराने तो बता दे मुझे है अगर किसी को रपीट करानों जो बता दें आप लोग सुझे तो यह सब करें है छले जी टेपर इस के रीटिंक करते हैं हम लोग वाई तो चले के पैसिटेशन चले कि फस्परास्ट कर दें चलेंदेंद एक बारा नदया इंसेशन होते हैं तरफसे पहले आपका प्रोटियों और प्रोटियमें उन्झाय मोटें तै paparjalंग्मेद प्रोटियम ये तीने चीज़ा होती है आप सबसे पहले आपका फिवेल साइकल के 1-14 डेस के ओपर एस्टोजन रिलीज होगा ओवरी से अब एस्टोजन जाएगा यूटरस के पास और बोलेगा कि आप यूटरेंट ग्लैंड को बोलेगा कि आप जो ना यूटरस यूटरस और सर्वेक्स से फ्लूइड रिलीज करे है जोना पैले सुड़ा के जीपी ठ्री के बाहर जाता है जैसा ही प्रोलेगा इसे पास जाता है, तो इन स्पिस्फिक लेकोप्रोटीन जरीए जीपी ठ्री के साथ securely रिएकारिक होता है जैसे ही मैमरीन की 2 बैता होते हैं तो प्रोटीन नहीं के पहले बीटा यून Schonay ने स्ट्ड्योजिण अंदर जיהता है तो अंदर पोजिटेव चाइश कंशिया हूँ होती है इसे पो उतरा होता है अब क्या होता है अब यहां से अंदर से कैल्शयम लिज होता है जब आपका ट्वटी-ठी मेल रिप्लाइड नदर जाता है तो चैल्शयम के दो काम होते हैं पहला काम कि आपके लैससों को करेंगा तो लैस iosome मेंगरेट करेंगे वर सेल मेंब्रेइन जुना बहुत्स स्पर्मिका मतलब सुपर्म यानि बहुत स्पर्म को भॉला करता है लेकिन फ्लो बुलाके जो होती है फिर कैल्शिम दुसरा काम करता है कि जल्दी स्केंड्री आसट के मजीर समझ आ जाएगा मजीर समझ आ जाएगा Sperm head has many products on its surface such as glycoproteins, proteins and cholesterol during capacitation estrogen hormone released by ovary from 1 to 14 days of female reproductive cycle induces the production of uterine and cervical fluids from uterine glands these fluids remove the most products from the surface of the sperm head and relieves the sperm head with specific modified glycoproteins जहां पर समाझना है मुझ रोग लिडाफ लोग the capacitation of sperm head makes the sperm cell hypermotile Dr. Nadiem, Capacitation से क्या होता है आपका जो sperm होता है वो hypermotile हो जाता है and increase its mortality as it moves towards zoonopelosida type 3 receptors upon its surface of zoonopelosida ठीक है तो यह उसकी mortality कैसे increase होती है? Capacitation से ठीक है तो note कि आपका zoonopelosida क्या होता है? extra cellular cell से बहर thick transparent membrane होती है membrane coat होता है that's around the scandriocyte Capacitation occurs throughout the female reproductive tract तो capacitation पूरा female reproductive tract में होती रहती है second process acrosomal reaction once the capacitated sperm cells reach the empola of the Philippine tube it recognize and binds with the ZP3 receptors upon the surface of zoonopelosida via specific modified glycoproteins on the surface of the sperm head this binding or fusion causes opening of membranes of the sperm head and acrosomal vesicles present in sperm head fuses with ZP3 receptors and this fusion of acrosomal vesicles with ZP3 causes release of chemicals such as acrosine and proteases from acrosomes acrosine and proteases bury a hole into the zoonopelosida to get access to the cell membrane of the scandriocyte of Phasmula cassioga cell membrane of oocyte has a specific protein with one alpha and one beta subunit once a single strong and powerful sperm gets an access to the sperm cell membrane first it binds with beta subunit this binding causes opening of sodium channel and influx of sodium into the oocyte through cell membrane sodium influx causes a positive charge across the surface of the cell membrane and this positive charge prevents the binding of further sperm with the membrane thus it only enables entry of single sperm cells and prevents the entry of all other sperm cells and is called first blocked to polospermy next eventually the sperm cell binds with the alpha subunit and causes the fusion of the head of the sperm with cell membrane and the sperm releases its nuclear material into the oocyte this nuclear material is applied 1N gamete male gamete male applied 1N gamete with 23 chromosomes slow blocked polospermy once the nuclear material male gamete enters the scandriocyte calcium ions will be released out of the smooth endoplasmic reticulum into cytosome these calcium ions cause activation of lysosomes these activated lysosomes migrate towards and bind with the cell membranes and release hydrolytic enzymes these hydrolytic enzymes break down the zoonopalosuda and all its products so no further sperm can attach with zoonopalosuda and cannot get access to the scandriocyte it is called slow blocked to polosome next these calcium ions released from smooth endoplasmic reticulum also caused the scandriocyte to complete measus 2 which was arrested in metaphase 2 as scandriocyte complete its measus 2 it changed into heplied 1N definite ovume and egg with 23 chromosomes 23 chromosomes male gamete replied वो दोनु आ गये हैं अब दोनु में क्या होगा फ्रटलिशन होगा कैसे तो वो जा कि आगे क्लीवेज बताया मुझे आगे क्लीवेज पढ़े के काफी है बताया जी डॉक्टर अज़रात इनफ है चले ओके चले ओके चले ओके इनफ है और सोले कल और परसु छुटी है नौ और दस महरूं में फिर इंचले तलह हम गेरा महरूं से जरापना आगे लेक्स स्टाट करें ठीक है ओके लाफिस टेक कियर लाफिस